हलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक टू लेकिशा फूड ब्लोग तो आज हम ड्राइफ फ्रूट मिक्स गॉंद के लड्डू बनाने चाहरें काफी हल्दी होते हैं बॉड़ी के लिए तो इसके लिए हम कुछ ड्राइफ फ्रूट से लेंगे जैसे काजू, पिष्टा, बदाम, किश्मिश और नारियल तो सबसे पहले देसी गी के अंदर हम गॉंद को फ्राई करने चाहरे हैं तो आपको ध्यान रखना इसमें जब गॉंद के चटकने की आवाज बंद हो जाए और गॉंद का कलर हलका सब ब्राउन हो जाए तो समझ लीजेगा आपका गॉंद फ्राई हो चुके हैं तो यहां हमारे गॉंद का कलर ब्राउन हो चुका है इनके चटकने की आवाज भी बंद हो चुकी है तो हमारा गॉंद यहां फ्राई हो चुका है तो हम इन गॉंद को परात में निकालना शुरू करेंगे तो ये गौंद लगबग हमारा फ्राई हो चुका है अब नेक्स जो हमारा प्रोसेस रहेगा वो ड्राइफ फ्रूट्स फ्राई कर रहेगा तो हम दो बड़े चम्मत देशीगी को कड़ाई में डालेंगे और जो सबसे पहले हम जो जान रखना है कि जब काजू का कलर लगधा सा ब्राउं हो जाये तो आपको इसको निकालेए आापको डीप नहीं करना तक कि यह ज्यादा डीप फ्राई ना हो जाए तो यहां हमारा पिष्टा भी फ्राई हो चुका है अब हम बादाम को फ्राई करने जा रहे हैं बादाम भी दिमाग के लिए काफी अच्छा आप्शन है और बादाम से दिमाग काफी शार्प होता है तो बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा यह टॉनिक है तो देखिए हमारे जो सारे ट्राई फ्रूट से वो फ्राई हो चुके हैं अब हम इनको मिक्सी के अंदर ग्राईंड करेंगे लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि यह बिल्कुल बारीक ग्राईंड नहीं करना है इसको खड़े रखना है अब हम गौन्द को मैश करना शुरू करेंगे और आपको ध्यान रखना इतना ज़्यादा मैश नहीं हो कि वो बिल्कुल चूरा सा हो जाए बिल्कुल बारीक हो जाए आपको थोड़ा सा इसको खड़ा भी रखना है तो इस तरह से सबसे पहले हम ये गौन्द को मैश कर रहे हैं अब देखिए हमारा गौन्द मैश हो चुका है उसके बाद हम जो हमने नारियल कसा था उस नारियल को इसमें मैश करेंगे तो नारियल भी एक अच्छा टॉनिक है दिमाग के लिए अब हम जितने भी ड्राइब फ्रूट्स हमने जो ग्राइंड किये थे मिक्सी के अंदर वो हम इसमें डालना शुरू करेंगे हमने काजू, पिष्टा, बादाम यह सब हमने ग्राइंड किये थे तो इनको हमने इसमें डालना शुरू कर दिया है अब यह सब हम टाल चुके हैं अब देखिए हम जो किश्मिश हैं वो मिक्स कर रहे हैं तो किश्मिश से क्या थोड़ी से मिठास भी आ जाती है तो हमने काली मिर्च का चूरा बनाया था बिल्कुल बारिक तो वो काली मिर्च हम इसमें मिक्स कर रहे है अब हम शक्तर का जो बूरा है वो डालेंगे ताकि ये मीठा हो जाए अब चम्मच से हमें सावधानी से इनको मिक्स करना है और हिलाते रहना और बीच बीच में चम्मच को थोड़ा सा प्रेस भी करना है ताकि इनकी कोई गाठे ने बन पाए तो अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि जितने भी आपके इंग्रेडेंट्स हैं वो सारे के सारे आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो चम्मच से आप मिक्स कीजिए और बीच बीच में चम्मच को प्रेस भी करते रहिएगा ताकि गाठे ना पड़े अब हम हातों से इन लड्डू को बनाना शुरू कर रहे हैं तो इस तरह से आपके गौंद के लड्डू तैयार हो रहे हैं और वीडियो कैसा लगा यह आपको रैसीपी कैसे लगी आप प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताईएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज ज्यादा से यादा शियर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो नेक्स वीडियो में हम एक बहुत ही यूनिक रैसीपी लेके आएंगे तो आप अपनी राए कमेंट बॉक्स में लिखके जरूर बताईएगा तो लीजिए आपके कौन के लड़ू तैयार हैं और सर्दियों में ये काफी हल्दी रहते हैं पूरी फैमिली के लिए और काफी टैस्टी भी होते हैं इनका टैस्ट भी काफी उनिक है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई थैंक यू